आपने प्रेफरेंस शेयर्स पढ़ते हुए बार बार पढ़ा कि जो डिबेंचर्स होते हैं, preference shares has the characteristics of debentures. तो डिबेंचर्स क्या होते हैं? तो देखो डिबेंचर्स जैसे इसमें वर्ड में भी डी ई बी ई आया हुआ है, डी डेप्ट होता है, डेप्ट का मतलब क्या होता है? लोन। तो ये एक तरह से जैसे होता है कि लोन्स होते हैं कंपनी के ऊपर, लेकिन इसमें क्या है, डेप्ट, डेप्ट से समझ लो डिबेंचर्स बना है, डेप्ट से। अब जैसे शेयर्स की तरह से ही कंपनी, जब कंपनी को पैसा चाहिए तो उसको छोटे-छोटे पार्ट्स में वो डिवाइड कर देती है और उनके साथ अगर वो ऑनरशिप राइट अटैच करती है, यानी कि उनको वो पैसा पब्लिक से मांगते समय, पब्लिक से को इनवाइट करते समय वो ये कहती है कि हम, कि we will treat you like an owner, तो वो लोग कहलाते हैं शेयर, एक वो बन जाता है इक्विटी शेयर्स या प्रेफरेंस शेयर्स। लेकिन जब कंपनी को पैसा चाहिए और उसको वो छोटे-छोटे हिस्सों में ही पब्लिक से इनवाइट भी करती है, पब्लिक को बोलती है कि आप हमें पैसा दो, लेकिन वो उस वक्त पैसा कलेक्ट करते समय पब्लिक को कहती है कि यू आर आवर लेंडर्स, यानी आप हमें जो पैसा दो वो हम आपको आफ्टर सम टाइम वापस कर देंगे, यानी कि हम आपसे पैसा एज लोन ले रहे हैं, तो वो चीज़ बन जाती है DEBENTURE। तो शेयर्स और डिबेंचर्स में दोनों चीज़ें बिल्कुल मिलती जुलती हैं। शेयर्स में भी क्या होता है, मान लो दस लाख रुपए हमें चाहिए और दस लाख रुपए के हमने एक लाख शेयर कर दिए, यानी दस दस रुपए के एक लाख शेयर्स कर दिए, हिस्से कर दिए। अब वो एक लाख हिस्से हमें पब्लिक को बेचने हैं, यानी पब्लिक को हमने इनवाइट करना है कि आप आकर हमारे शेयर खरीदो। तो जो भी व्यक्ति वो पैसा देगा हमें दस रुपये पर शेयर देगा। अब हम उस व्यक्ति को अगर कहते हैं कि आप ये हमारे यहाँ पैसा इन्वेस्ट करने के बाद आप हमारे यहाँ ऑनर बन जाएंगे, ठीक है, और आपको हम डिविडेंड होगा, जितना प्रॉफिट होगा तो प्रॉफिट में हिस्सा देंगे, आप उसको हमने ऑनर वाले सारे राइट्स दे दिए, तो वो जो है शेयर्स कहलाएंगे। लेकिन अगर वही दस लाख रुपए इकट्ठे करते समय हमने अपने ऑफर में कहा कि you will be deemed as the lender of the company और ये हमारी एसेट्स हैं जिनके अगेंस्ट आप हमें डिबेंचर्स हम जो कर, मतलब हमें लोन का पैसा दो और हम आपको इस रेट ऑफ इंटरेस्ट से ये इंटरेस्ट रेट देंगे, और after this period of time हम आपका पैसा वापस कर देंगे। यानी कि हमने पब्लिक से पैसा कलेक्ट करते समय पब्लिक को लेंडर्स वाले राइट्स दिए, लेंडर्स वाली टर्म्स एंड कंडीशंस बताई कि हम, कि वो हमारे लेंडर है। लेंडर कौन होता है? जो हमें लोन दे रहा है। हमने उनके साथ लेंडर्स वाली टर्म्स एंड कंडीशंस रखी, तो वो चीज़ फिर शेयर्स नहीं कहलाती बेटा, वो डिबेंचर्स कहलाती है। तो दोनों चीज़ें सेम है, बस सेम है मीन्स उनकी जो बेस है वो सेम है, बस फ़र्क राइट्स का है। अगर हम उस व्यक्ति को राइट एज अ ऑनर दे रहे हैं तो वो शेयर कहलाएगा, और अगर हम उस व्यक्ति को राइट एज अ लेंडर दे रहे हैं, लोन देने, लोन का राइट दे रहे हैं, जैसे कि एक लोन देने वाले के राइट्स होते हैं, तो वो डिबेंचर्स कहलाता है। तो देखो, debentures are an important instrument, और ये भी हमेशा एक कंपनी ही, जॉइंट स्टॉक कंपनी ही जो है डिबेंचर्स इशू कर सकती है, और एक सोल प्रोप्राइटर या पार्टनर, पार्टनरशिप फर्म नहीं कर सकती। ये एक इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है बेटा। इंस्ट्रूमेंट, जब हम कॉमर्स की भाषा में इंस्ट्रूमेंट की बात करते हैं तो हम डॉक्यूमेंट बोलते हैं। ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिसको, एक ऐसा डॉक्यूमेंट जिसको हम आसानी से एक दूसरे को ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो ये एक जैसे होते हैं ना कि अलग-अलग कॉमर्स की लैंग्वेज में इंस्ट्रूमेंट का मतलब एक डॉक्यूमेंट होता है। For raising long term debt capital, a company can raise fund through issue of debentures which bear a fixed rate of interest. इसको जब हम पब्लिक को इशू करते हैं या ऑफर करते हैं कि आप हमारे यहाँ पैसा इन्वेस्ट करो, तो हम उनको साथ में डिविडेंड का रेट बताते हैं, ठीक है। और the debentures issued by a company is an acknowledgement that the company has borrowed a certain amount of money which it promises to repay at future date. ठीक है कि जब कंपनी डिबेंचर्स इशू करती है तो बदले में हमें एक सर्टिफिकेट दे देती है। हमेशा जब पैसा देंगे तो एक तरह से हमें रसीद तो मिलती है ना कि हमने पैसा दिया है। तो उस रिसीप्ट का मतलब क्या है कि कंपनी उसके ऊपर अगर डिबेंचर्स लिखा है तो हम समझ जाएँगे कि कंपनी हमें इसके ऊपर एक फिक्स रेट्स, कंपनी ने हमारे से पैसा उधार लिया है, उसके ऊपर वो हमें फिक्स रेट से इंटरेस्ट भी देगी और एक निश्चित समय के बाद after a particular date it will repay our principal amount, जो हम पे करेंगे वो प्रिंसिपल कहलाएगा। तो they are termed as creditor और लेंडर, क्रेडिटर या लेंडर कहलाते हैं, ठीक है। और ज़्यादातर जो इंटरेस्ट होता है वो सिक्स मंथ पर या वन ईयर में पे किया जाता है। और पब्लिक और issue of debenture require that the issue be rated by a credit rating agency. मैं जो आपको बार बार क्रेडिट वर्दीनेस की बात कर रही हूँ, तो देखो ये क्रेडिट वर्दीनेस जिनकी अच्छी होती है वो कंपनी डिबेंचर्स इशू कर सकते हैं। तो उसके लिए ये क्रेडिट रेटिंग, देखो ये आपके फुल फॉर्म आ सकती है एग्जाम में, ये आती भी हैं कि ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की अप्रूव्ड क्रेडिट रेटिंग एजेंसीज है। मैं आपको बता रही थी क्रेडिट के स्कोर्स मिलते हैं हमें, ठीक है। और ये जो है स्कोर देने वाली ये कंपनी है, जैसे क्रेडिट क्रिसिल इसको शॉर्ट फॉर्म में बोला जाता है। और ये हमारा पिछला ट्रैक रिकॉर्ड देखती है कि हमारा पिछला ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, हमारी प्रॉफिटेबिलिटी क्या है, डेप्ट सर्विसिंग कैपेसिटी कैसी है, यानी हम अपने डेप्ट्स को कैसे उनको टाइम पर पेमेंट करते हैं या नहीं करते। तो उन सब चीज़ों को देखकर ये हमारी क्रेडिट वर्दीनेस या क्रेडिट रिकॉर्ड बनाती है, ठीक है। और ये बताती है कि इसको अगर हम पैसा उधार दे रहे हैं तो अगर मतलब कंपनी पैसा उधार लेगी तो उसके साथ कितना रिस्क अटैच्ड है। जब रिस्क एक नॉर्मल लेवल का रिस्क होता है तभी कंपनी तभी कंपनी को डिबेंचर्स इशू करने की परमिशन मिल पाती है, ठीक है। कंपनी जो है कई तरह के डिबेंचर्स इशू कर सकती है। Zero interest debentures, zero interest debentures होते हैं कि इसमें कंपनी क्या करती है कि हमारे से पैसा कम ले लेती है और वापस ज़्यादा करती है। तो क्या होता है कि हमें जैसे मान लो साढ़े सात सौ रुपये हमारे से अब लिए, सेवन फिफ्टी रुपीज़ लिए और आफ्टर फाइव ईयर वो हमें वन थाउजेंड रुपीज़ पे कर रही है, तो टू फिफ्टी रुपीज़ जो ज़्यादा पे कर रही है वो एज्यूम किया जाता है कि वो इंटरेस्ट का है। तो इसको डीप डिस्काउंट जो है डिबेंचर्स भी बोला जाता है या जीरो इंटरेस्ट DEBENTURE. तो देखो इसमें क्या कह रहा है कि कोई एक्सप्लिसिट रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं होता। बेटा ये छोटे छोटे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ सकते हैं कि किस टाइप के डिबेंचर्स पर कोई clear cut given rate of interest नहीं होता, लेकिन जो कंपनी की परचेज वैल्यू और रिटर्न वैल्यू में जो डिफरेंस है वही कंपनी का इंटरेस्ट माना जाता है, ठीक है। अब मेरिट्स हैं कि जो लोग कम रिस्क लेकर ज़्यादा रिटर्न चाहते हैं उनके लिए ये अच्छा है। और ये लोग जो है कंपनी की के मैनेजमेंट में पार्टिसिपेट नहीं करते, तो यानी कि हमारा कंपनी के ऊपर से कंट्रोल, हम इनको अगर टाइम पर इनकी पेमेंट करते रहें तो हमारा कंपनी पर कंट्रोल बना रहता है। और अगर कंपनी की sales and earnings relatively stable है, यानी कि कोई ग्रोथ नहीं दिख रही, बस एक काम चल रहा है एक नॉर्मल तरीके से, तो उस वक्त डिबेंचर्स से पैसा इकट्ठा करना सुटेबल रहता है कि हमें हमारे ऊपर ज़्यादा बर्डन नहीं पड़ता कि हमें एक जो फिक्स रेट है उसी से उनको इंटरेस्ट देना है, तो ये पैसा हमारे लिए अच्छा रहता है। और as debenture do not carry any voting right, financing through debenture does not dilute the control. इनको कोई वोटिंग राइट तो होता नहीं है, तो हमारे लेंडर हैं। और ये जो डिबेंचर्स के थ्रू, जैसा कि मैंने आपको बताया ही था कि इससे पैसा कलेक्ट करना कंपनी के लिए कंपैरेटिवली चीप होता है, यानी सस्ता पड़ता है। इसके ऊपर जो हम इंटरेस्ट पे करते हैं उससे कंपनी को टैक्स में भी बेनिफिट हो जाता है, ठीक है। अब इसकी मैं लिमिटेशंस जो हैं, अगर हम लिमिटेशंस की बात करें तो क्या है कि हमें इसके ऊपर इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा और इंटरेस्ट पे करने के कारण हमारा कंपनी की कंपनी के ऊपर इसका बर्डन पड़ता है। ठीक है, जब कंपनी की अर्निंग्स फ्लक्चुएट कर रही हो, ग्रो ना कर रही हो, उस वक्त ये हमारे लिए एक एडिशनल कॉस्ट बन जाती है। यानी हमारे बिजनेस में तो रिस्क लॉस हो ही रहा हो सकता है या रिस्क हो सकता है, साथ में हमारा एक और एक्स्ट्रा रिस्क अटैच हो जाता है, वो है हमारा फाइनेंस के ऊपर दिया जाने वाला interest. In case of redeemable debentures, redeemable word ये आपका नया आया, रिडीमेबल का मतलब होता है कि पे पे बैक करना, रिडीम करने का मतलब क्या है कि पैसा वापस करना, पेइंग बैक, पेइंग ऑफ, यानी कि जिस चीज़ को हम पे ऑफ करते हैं। रिडीम करने का मतलब जब हम पे कर रहे हैं, और डिबेंचर्स हमेशा रिडीमेबल होते हैं। रिडीमेबल मतलब आफ्टर सम टाइम कंपनी को पैसा वापस करना ही पड़ेगा। तो ये यही कह रहे हैं कि in case of redeemable debentures the company has to make provision for repayment at the specified date even during periods of financial difficulty. कि कंपनी को अपना ट्रैक रिकॉर्ड मेंटेन करना है, तो अगर कंपनी का डिबेंचर्स पे ऑफ करने का टाइम आ गया तो उस वक्त कंपनी को हर हालत में इनको वापस करने के लिए पैसे का अरेंजमेंट करना पड़ता है, चाहे उस वक्त इसको पैसे की कितनी भी प्रॉब्लम क्यों ना हो रही हो। तो ये एक एक्स्ट्रा जो है स्ट्रेस देती है कंपनी के मैनेजमेंट पर, कंपनी के फाइनेंशियल स्ट्रक्चर पर। और a company has certain borrowing capacity with the issue of debenture the capacity of the company to further borrow reduce, क्योंकि ये जो डिबेंचर्स होते हैं ना ज़्यादातर ये भी सिक्योर्ड होते हैं। कंपनी जब लोन लेती है ना किसी से, DEBENTURE इशू करती है, तो इसको बैंक के पास अपनी कुछ एसेट्स को गिरवी रखना ही पड़ता है। ठीक है, तो ये कंपनी के ऊपर चार्ज भी क्रिएट करती है। तो इस तरह से मैंने ये आपको आज डिबेंचर्स के बारे में, प्रेफरेंस शेयर्स और इक्विटी शेयर्स के बारे में बताया। आप लोग इसको अच्छे से तैयार कर लेना। कल मैं पहले इसके क्वेश्चंस पूछूंगी नेक्स्ट क्लास में और फिर आगे हम इसको कंटिन्यू करेंगे। चलिए, आपको कोई डाउट है तो बताइए, आपको कुछ समझ में इसमें बीच में कहीं कोई कंफ्यूजन हुआ हो तो, कोई क्वेरी है बेटा बता सकते हो? हाइब्रिड सोर्स, हाँ जी बताओ
मैम एक बार मैम डेबेंचर्स एक बार दोबारा।
क्या चीज़?
डेबेंचर्स।
अच्छा, किसी और बच्चे को समझ में आया डिबेंचर्स क्या होते हैं?